Nilanjan News में आपका स्वागत है। हम रखते हैं हर खबर पर नजर और देते हैं आपको पूर्ण, नवीनतम और विश्वसनीय खबर। bihar की राजधानी पटना स्थित सरकारी hospital Indira Gandhi institute of medical science का नाम एक फॉर्म के चलते विवादों में है। IGIMS के नई भर्तियों द्वारा भेजे जाने वाले इस फॉर्म में अजीबोगरीब सवाल पूछे गए हैं। डॉक्टर, नर्स और अन्य स्टाफ से फॉर्म में पूछा गया है कि क्या आप वर्जिन हैं? हॉस्पिटल ने पुरुष स्टाफ से कहा है कि वो बताएं कि क्या उनकी एक से अधिक पत्नियां हैं। महिला स्टाफ से ये भी पूछा गया है कि क्या उन्होंने किसी ऐसे शख्स से शादी की है जिसकी एक से अधिक बीवियां हैं। इन सवालों पर बवाल तो मच ही रहा है, लेकिन इसी के बीच bihar के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा है, वर्जिन का मतलब होता है अविवाहित। मंगल पांडे का कहना है कि वर्जिन का मतलब अविवाहिता होता है और मुझे नहीं लगता कि फॉर्म में कुछ भी आपत्तिजनक है। एक news एजेंसी ने इस फॉर्म की तस्वीर भी ट्वीट की थी और अब मंगल पांडे का बयान भी ट्वीट किया है। एक लीडिंग news एजेंसी के मुताबिक स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि चूंकि ये मसला उठाया गया है तो मैंने इस पर इंस्टीट्यूट से बात की, जिसका कहना है कि ये तो एम्स का फॉर्मेट है और उन्नीस सौ तिरासी से इस्तेमाल होता आ रहा है। उन्होंने कहा कि ये पूरे देश में इस्तेमाल किया जाता रहा है। मंगल पांडे ने कहा कि ये डिक्लेरेशन पिछले चौंतीस साल से इस्तेमाल किया जा रहा है और ठीक इसी तरह से प्रयोग में लाया जा रहा है। वैसे इस फॉर्म को लेकर बवाल मचने पर कॉलेज के मेडिकल सुपरिंटेंडेंट मनीष मंडल ने भी कमोबेश यही सफाई दी थी और कहा था कि फॉर्म में लिखे गए वर्जिन शब्द का वर्जिनिटी से कोई लेना देना नहीं है, बल्कि इसका सीधा सा अर्थ किसी से विवाहित होने ना होने से है।